सीयम जेराम ठाकुर ने भारत चीन सीमा विबात में शहीद हुए सैनिक अंकुष ठाकुर के परिजनों से कडोता गाउं में जाकर धान्डस बंधाया और सांतम नाप्रकट की इस दुरान सीयम जेराम ठाकुर ने शहीद के परिजनों को हर संबब शहायता का आशवाशन दिया सीयम जेराम ठाकुर ने शहीद पलवार को 20 लाक रुपए की राशी भी भेंट की और शमचान घाट को जाने वाली सड़क को पक्का करने के साथ चाथ पीच्ची कडोता को अपक्रेट करना और घर के बाहर शहीद अंकुष ठाकुर का समार्क बनाने की बात कही इस अपसर पर परिवहन मंत्री गोविन ठाकुर पंचैती राज मंत्री विरेंदर कंबर बिधायक भुरंच कमलेश कुमारी नरेंदर ठाकुर भी मुझूद रहे मुख्यमंत्री जरामठाकुर ने कहा कि शहीद अंकुष देश के लिए लड़ते हुए शहीद हुआ है और अंकुष की शहादत को पूरा देश हमेशे याद करेगा उन्होंने कहा कि काफी लंबे अंदराल के बाद चाइना नहीं ऐसा प्रहार किया है जिसे चाइना के मनसुबे जाहिर हुए है और ये शहादत बियर्थ नहीं जाएगी लड़ते लड़ते शहीद हुआ है मैं उनको स्रिधान जली देता हूँ और उनकी श्यादत को ये पुरा देश हमेशा समरण करेगा याद करेगा उनके परिवार से मिलने के लिए आया था उनके परिवार को वी जाह्न करने के लिए शक्ति दे ऐसी परातना करता हूँ और काफी लंबे अंतराल के बाद चाइना ने जिस परकार का वेवार किया है इस गटना के दुरान उनके मनसूबे कुछ जाहिर हुए है और जैसे हमारे आदनिय पदाहन मंत्रे निरंदर मोदी जी ने कहा है कि ये शहादत व्यर्थ नहीं जाएगी और मैं उनके हर शब्दों पर मैं ही नहीं पुरा देश विश्वाश भी करता है ऐसी परसिती में मुझे कुछ जादा नहीं कहना है लेकिन जहां तक इस बेटे ने अंकुष ने बहुत छोटी आयों में अपनी बहादूरी का सबूत दिया है और उनके परिवार बालों के साथ हम आज मिले हैं बीस लाक रुपे हमारी सरकार का लोगदान उनके लिए एक शहीद के नाते जो है वो दिया जाएगा इसके अथिरिक्त यहां पर उनने एक बात कहिए कि एक रास्ते की बात कही है एक गेट की बात कही है दोनों को भी हम मनजूर करेंगे दोनों के लिए जो भी पैसा लगे गा उसके लिए मैंने कहा डेप्टी कमिश्टर को वो उस सारी चीज को लेकर के एस्टीमेट बना करके तियार करें और उसके पास जितना पैसा लगेगा उतना पैसा उसमें देंगे जो है यहां पर तो इसको और ज़्यादा उनने कहा कि इसको और स्टेंटन करने की आफशक्ता है यह होल्स पिती और किनोर को परदेश सरकार ने हाई अलर्ट पर रखा है हमिरपुर पहुंचे मुख्यमंत्री जहरम ठाको ने कहा कि परदेश के लोगों को चिंदा करने की जुरूरत नहीं है लेकिन स्तरक रहने की आफशक्ता है उनने कहा कि शिमला में इस बाबत परदेश क पदाधिकारियों के साथ बैटा करके अगामे रणनिती तयार की गई है ताकि किसी भी स्तिती से निपटने के लिए तयारी पूरी हो उनने कहा कि दो बार चैना का हेलिकॉप्टर सीमा के अंदर घुज गया था जिससे अब आने बाले समय में ऐसा ना हो सिरकार तयार है इंटर्नल कॉडिनेशन के इसाब से थी हमारा स्टेट गवर्मेंट का पूरा एडिमिस्टेशन हमारी पूलिस फोर्स आर्मी के साथ जो है वो पूरी तरह से कॉडिनेशन में रहे यह बहुत जुरूरी होता है ऐसे चंड में और दोनु जिला में लाल्पिती और किनौर मे हमने हाई अलर्ट पर सारे अडिमिस्टेशन को रखा है अलांके चिंता की कोई बात नहीं लेकिन इस परकार से कुछ आइसुलेटीड इंसिदेंट्स बीच में हुए थी जिसमें दो बार चाइना का हेलिकॉप्टर हिमाचल की सेमा में किनौर जिला में परवेश किया तो की जानकारी हमने डिफेंस मिनिस्ट्री को भी दी है में चे को मिनिस्ट्री ओफों में फेस के वहां पर भी दी है और मैं समझता हूँ कि ऐसा कुछ बड़ा हमारे लिए चिंता का विश्य जरूर नहीं लेकिन हमको स्तर्क रहने की जो जुरूरत है उस दिश्री से ही बैठ की तक दर्मचाला में मैकलोड गंज में सुरक्षा प्यवस्ता को लेकर कोई निर्देश केंदर सरकार की ओर से नहीं आये हैं उन्होंने कहा कि परदेश में अपनी रक्षा सुरक्षा के लिए जो भी सही होगा बेकिया जाएगा दिशा निर्देश होंगे केंदर सरकार की ओर से और ऐसे में हम निश्चित रोप से अपनी रक्षा सुरक्षा के लिए जो भी आवश्रक होगा वो करेंगे जहां तक मकलोड गंज की बात है मुझे लगता कि अभी फिलाल उस सारी चीज को लेकर कि अभी इस तरह का कोई व और कॉंग्रेस को चाहिए कि देश के साथ मिलकर दुश्मन का सामना करें ना कि ऐसी घड़ी में इस तरह की ब्यानबाजी करके राजनीती करें मुझे लगता है कि ऐसे संक्रिक्षन में राजनेतिक प्रशन उनको नहीं खड़ा करना चाहिए देश की जुरूरत है मिलकर के कठा चले देश की जुरूरत है कि मिलकर के दुश्मन का सामना करें और वही इस वक्त करना चाहिए वही आदनिया प्रदानमंत जी कर रहे है